Jai Guru Ji, Shukrana Guru Ji. सारी संगत को जय गुरुजी। संगत जी, हमेशा कहा जाता है कि गुरुजी हमें किसी भी रूप में आकर हमारे कष्ट कटा ही देते हैं, हमें कुछ नहीं होने देते, हमारे साथ अंग संग रहते हैं। इसी पर एक आंटी जी का सत्संग सुनाती हूँ, जिसमें उन्होंने बहुत अच्छे से बताया है कि गुरुजी ने उनका कष्ट कैसे कटाया। तो चलिए आंटी जी का सत्संग सुनाती हूँ। संगत जी, ये मेरा चौथा सत्संग है। मैं हर थर्सडे गुरुजी के सत्संग जाती हूँ और लास्ट थर्सडे जब मैं सत्संग गई थी तो वहाँ एक आंटी जी अपना सत्संग सुना रही थी। मैं वहाँ कुछ महीने से लंगर प्रसाद सर्व करने की सेवा कर रही हूँ। तो मैंने उनका सत्संग सुना और मन में बोला कि गुरुजी नेक्स्ट टाइम मैं भी कोई सत्संग शेयर करूँगी। पर हम लंगर प्रसाद खाकर वहाँ से वापस आ रहे थे तो वहाँ एक लोड कैरियर खड़ा था, तो वो सडनली रिवर्स करने लगा बिना पीछे देखे। मैं तब एकदम शॉक में हो गई, मतलब उस टाइम मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, मैं आगे जाऊं या पीछे जाऊं। मतलब मेरा दिमाग बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था कि मैं साइड हो जाऊं। वो पूरा मेरे से टच हो गया था। मैंने मन में सोचा आज पता नहीं क्या होगा। मेरी मम्मी ने मेरी बाजू पकड़कर मुझे अपनी साइड खींच लिया और ये सिर्फ गुरुजी की ही कृपा है। उनकी कृपा की वजह से ही मुझे कुछ भी नहीं हुआ। मतलब मैंने मन में सोचा ही था कि मुझे कोई सत्संग शेयर करना है और मेरे साथ इतना बड़ा सत्संग हो गया। जब हम घर आ रहे थे तो मैंने थोड़ी देर बाद यूट्यूब खोला तो वहाँ सबसे ऊपर यही मैसेज आया मुझे सत्संग के थ्रू कि कुड़िए तेरे ऊपर बहुत बड़ा कष्ट सी जो मैंने काट दिया, क्योंकि तू हर जगह मुझे अपने साथ लेकर जाती है और मंत्र जाप करया कर। संगत जी, मैं जब भी घर से बाहर जाती हूँ कहीं भी तो मैं यही बोलती हूँ, गुरुजी मेरे साथ चलो और मेरे साथ ही वापस आना। संगत जी, ऐसे हैं हमारे गुरुजी जो हमारे अंग संग रहते हैं, हमेशा हमारा ख्याल करते हैं, हमेशा हमें चोट लगने से बचाते हैं। ऐसे ही गुरुजी ने आंटी जी को भी चोट लगने से बचाया। गुरुजी हमेशा सबको ठीक रखते हैं, इसलिए कहा जाता है जब भी हम कहीं भी जाएं, गुरुजी को साथ लेकर जाएं, गुरुजी का मंत्र जाप करते हुए जाएं, गुरुजी को याद करते हुए जाएं, गुरुजी से बातें करते हुए जाएं, ताकि गुरुजी हमें सही सलामत वापस घर भी ले आएं और हमारे साथ बाहर भी हो आएं। जय गुरुजी, Shukrana Guru Ji.